दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाऊ अभी इसी कोर्पर्ट के जैसा एक और बहुत अच्छा उश्द है जो आपने स्वेंपाथ घर के बिल्कुल नज्दीक हो सकता है जेंदे का फूल गेंदा मराटी में क्या कहते हैं जेंडू यस जेंडू जेंडू का फूल गेंदे का फूल अंग्रेजी में हम सब उसे मेरी जेंडू के फूल का इतना ताकत है आपको याद है कई बार हमारे भारत देश के सैनिक जब सीमा पर लड़ते हैं युद लड़ते हैं अभी थोड़े समय पहले आपको शाहिद याद होगा कार्गिल युद्ध हुआ उस कार्गिल युद्ध में भारत के 680 सैनिकों को तो शहीद हुए और बाकी कुछ 1200-1300 सैनिक ते जो घायल हुए किसी को बोली लगी किसी को बॉप लगा और सब को घाव भेंकर हो गई आप किसी भी मिलिटरी होस्पिटल में जाए तो आपकी आँखों से देखेंगे कि जिन सैनिकों को भेंकर चोट लगती है गाव होता है गूली लगती है दम लग जाता है उन सब को यही दिया जाता है जेंडू के फूल का रस कि जेंडू के फूल की चटनी खेंडू के ुप फूल की चटनी अगर बनाके उसको लेपन किया जाए तो बड़े से बड़ा घाव भर जाते हैं और यह रस पीने को दिया जाए और जल्दी भर जका मेंद तो जब कारगिल्युद्ध के समय अपने सेनिकों को जिनको घायन होने की सूचनाई की सब को हस्पितल के अंदर ये ही उपियोग में लाया गया और बहुत अच्छी परिणाव इस जहेंटू के फूल को हमेशा धर में बना के रख गिए किसी भी तरह की चोट में अदूद काम करता है ये सबसे बड़ा एंटिसेप्टिक है सबसे बड़ा दुनिया का इससे अच्छा एंटिसेप्टिक पूरी दुनिया में नहीं है और अगर जहेंटू के फूल की चट्नी बनाएं और इसमें थोड़ा खोरपड का रस मिलाएं तो बिल्कुल सोने में सुहावी जैसा काम करता है बहुती अद्बूत कॉम्बिनेशन है जेंदू के फूल की चट्नी और खोरपड का रस मिक्स करके खराब से खराब धाव पर लगा दीजे पूरा शरीर सड गया हो ऐसे लोगों को लगा दीजे मैंने इसका उप्योग किया है कोडी ओंपर आप जानते कुछ लोग कोडी हो जाते शरीर का अंग उनका गलना शुरू कर देता उनके शरीर के गले हुए अंगों पर जब मैंने ये लगा दिया तो उसी के बाद उनका गलना बंद हो गया शरीर तो आप इसको घर में लगाते रखे जंडू के फूल का सबसे अच्छा उप्योग है शरीर के बाहर के अंग में कहीं भी चोट लगे किसी भी तरह से गोली लग गई हो बंब लग गया हो एक्सिगेंट की चोट हो जल्दी से उसको भरना हो दील करना हो तो यह बहुत अच्छ करें और हां हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें